A very good morning everybody कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत ही अच्छे होंगे और लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे। मैं SHOBHA SINGH आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने आज के वीडियो में और मैं बनाती हूँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर कुछ वीडियोस। प्रीवियस कई सारे वीडियोस में आपने देखा होगा कि मैंने ग्रेटिट्यूड के बारे में आप सभी को बताया है। जी हाँ, आज का वीडियो भी ग्रेटिट्यूड के ऊपर होने जा रहा है। ग्रेटिट्यूड का अर्थात है कृतज्ञता, आभार, धन्यवाद। ये एक ऐसा ब्रह्मांड का शब्द है जिसमें बहुत ही वाइब्रेशन हाई होती है। जी हाँ, आपके वाइब्रेशन को एकदम हाई कर देती है, पल भर में ही आपकी काया को ये पलट देती है। तो आज एक स्टोरी मैं लेकर आई हूँ और ये स्टोरी आपने कई बार कहीं ना कहीं किसी मौके पर सुनी होगी। तो चलिए आज फिर से इस स्टोरी को हम याद करते हैं और सुनते हैं। ये एक कहानी है चिड़िया की। ये चिड़िया रेगिस्तान के पास एक पेड़ पर रहती थी। वो बीमार रहने लगी थी, उसके पंख झड़ गए थे, उड़ नहीं सकती थी तो खाने के लाले पड़ गए थे। बिना खाए पिए उसकी हालत एकदम बेहाल हो गई थी। बस रेगिस्तान के संघर्ष में दिन रात अपनी ज़िंदगी को कोसा करती थी। एक दिन उसी रेगिस्तान के रास्ते से एक साधु महंत जा रहे थे तो चिड़िया ने उनको रोक कर बोला, मेरे ये दुख का कारण जो है या दुख जो है कब ख़त्म होगा महंत जी? तो साधु ने थोड़ा ध्यान लगाया और ध्यान लगाकर बोला, मैं तुम्हारा पिछला जीवन तो देख सकता हूँ सखी, लेकिन आगे क्या होगा ये स्पष्ट रूप से मैं नहीं देख सकता हूँ, लेकिन मैं अपने गुरुजी से इसका जो सॉल्यूशन है मैं पूछ कर लेकर आऊँगा तुम्हारे पास। गुरुजी भी ध्यान लगाते हैं और वो बोलते हैं, उस चिड़िया को अभी ऐसे सात जन्म बिताने होंगे जहाँ एक कष्ट दूसरे कष्ट का कारण बनेगा। तो संत सुनकर एकदम बेचैन हो जाते हैं, बोलते हैं कि इस सात जन्म के कष्ट से वो कैसे निकल सकती है, आप ही कुछ निवारण बताएँ। तो उन्होंने बोला कि इसका एक ही निवारण है, ये मंत्र, और ये मंत्र जाकर तुम उस चिड़िया को बता दो। तो साधु जाते हैं और उस चिड़िया को वो मंत्र बताते हैं। वो मंत्र क्या होता है? भगवान हर चीज़ का आपका कोटि कोटि नमन और धन्यवाद। चिड़िया को ये जैसे ही मंत्र बताया तो चिड़िया को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन बेमन से वो हमेशा हर पल इस मंत्र का उच्चारण करने लगी। एक दिन रेगिस्तान में उसको बहुत प्यास लगी और जब प्यास से जब वो बेहाल हो गई और गिर गई रेगिस्तान पर, गरम गरम रेत पर, तो उसके मुख से निकला कि प्रभु मेरी सांस चल रही है, इस सांस के लिए धन्यवाद। खाने को उसको खाना नहीं मिल रहा था, लेकिन फिर से बोली, प्रभु इस सांस के लिए धन्यवाद, मैं जीवित हूँ, धन्यवाद। तो एक दिन ऐसे ही साधु जी एक नदी के किनारे से जा रहे थे तो देखा वो चिड़िया का तो एकदम काया ही पलट चुका है। उसके सुंदर सुंदर पंख निकल चुके हैं और वो एकदम हरे भरे घास और नदी के किनारे रह रही है। तो चिड़िया ने बताया कि जो मंत्र आपने बोला था, मैंने उस मंत्र का उच्चारण दिन रात किया और मेरी काया ही पलट गई। Thank you so very much कि मुझे ये मंत्र देने के लिए। जी हाँ, ग्रेटिट्यूड में बहुत बड़ी पावर है। जिस तरीके से उस चिड़िया की काया पलट चुकी थी, उसी तरीके से हमारी भी काया पलट पलट सकती है। तो चलिए आज हम इस वीडियो में, वीडियो के माध्यम से फिर से ग्रेटिट्यूड, आभार व्यक्त करते हैं उस ऊपर वाले परमात्मा का, जिसने हमको फ्री ऑफ कॉस्ट में कई सारे नियामतें दी गई, दी है। तो ये प्रार्थना हम उनको करते हैं और फिर से हम उनका आभार व्यक्त करते हैं। हे परमेश्वर, मेरी जीवन की प्रत्येक बाधाओं को दूर करने के लिए मैं आपका सदैव आभारी रहूँगी। हे ईश्वर, मुझे गर्व है कि मैं आपकी संतान हूँ, मैं इसके लिए आपकी आभारी हूँ। मुझे हर समय कठिनाइयों से बचाने के लिए प्रभु मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। मेरे जीवन को संपन्नता और सफलता से भरपूर करने के लिए मैं आपका सदैव आभारी रहूँगी। मेरे ईश्वर, इस ब्रह्मांड और इस पृथ्वी को गति देने वाली शक्ति के लिए आपका धन्यवाद। हर उस पल के लिए, उस, उस क्षण के लिए जो मैं इस पृथ्वी पर बिता रही हूँ, उसके लिए आपका धन्यवाद। मेरे जीवन को एक सफल जीवन में बनाने के लिए परमात्मा आपका सदैव आभारी रहूँगी। प्रभु, मैं आपका धन्यवाद देती हूँ ये स्वस्थ शरीर देने के लिए, मुझे स्वस्थ सकारात्मक दिमाग देने के लिए आपका धन्यवाद। ईश्वर, हर उस सांस और प्राण वायु के लिए धन्यवाद जिससे मैं जीवित हूँ। हे पिता परमेश्वर, उस प्रत्येक वस्तु का जिसको उपयोग करके मैं अपने जीवन को सरल बनाती हूँ, उसके लिए धन्यवाद। मेरे शरीर और दिमाग को स्वस्थ रखने वाले उस भोजन के लिए धन्यवाद। उस भोजन के लिए सदैव मैं आपकी आभारी रहूँगी। हे ईश्वर, आपने मुझे खुशहाल परिवार दिया है, उसके लिए आपका हृदय से आभारी रहूँगी। मुझे सज्जन और अच्छे सलाहकार दोस्त सगे संबंधी देने के लिए धन्यवाद। जो जीवन में जी रही हूँ उसके लिए आपका हृदय से आभारी रहूँगी। जीवन में जो अभी तक सफलताएँ मुझे मिली हैं और जो आने वाली सफलताएँ हैं उसके लिए मैं सदैव आपकी आभारी रहूँगी। मेरे लक्ष्य को सफलता का रूप देने के लिए आपका धन्यवाद। हे परमात्मा, मैं आपकी संतान हूँ तो सुख, संपन्नता, सफलता, समृद्धि मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। अब आपकी संतान होने का मुझे गर्व है, तो उसके लिए प्रभु आपको कोटि कोटि नमन और धन्यवाद। मैं अपने आने वाले हर अवसर को के लिए आपका आभार हूँ, आभारी रहूँगी। सूर्य, चंद्रमा, आकाश, गंगा सब के लिए आपका धन्यवाद। मैं आपकी आभारी हूँ कि मैं प्यार देने में और प्यार लेने में सक्षम हूँ। मैं खुद होने के लिए धन्यवाद। आधुनिक सुविधाओं को अपने जीवन में यूज़ करने के लिए आपका धन्यवाद। मेरे सर के ऊपर छत है, उसके लिए धन्यवाद। पी, पीने के लिए पानी है, उसके लिए धन्यवाद। सोने के लिए गद्दीदार बेड है, उसके लिए धन्यवाद। हर सुख सुविधा की चीज़ें हैं, उसके लिए धन्यवाद। इस वातावरण के लिए धन्यवाद। पेड़ पौधों के लिए धन्यवाद, जो कि हमको छाया, फल, फूल, फ्रूट सब कुछ देते हैं। इवन जहरीले गैस को लेकर हमको प्राण वायु देते हैं, उसके लिए धन्यवाद। Thank you so very much universe, मेरे जीवन को इतना सफल बनाने के लिए, मेरे बॉडी के हर एक अंग, हर एक ऑर्गन के लिए आपका आभार। मेरी आँखों के लिए धन्यवाद कि मैं दुनिया को देख सकती हूँ। कानों के लिए धन्यवाद कि मैं सुनकर और रिप्लाई दे सक दे सकती हूँ। Thank you so very much मेरी आवाज़ के लिए कि मैं अपने अंदर चल रही भावनाओं को व्यक्त कर सकती हूँ। इतना सारा धन दौलत देने के लिए धन्यवाद कि मैं अपने खर्चे को बहुत ही अच्छे से मैनेज कर पा रही हूँ, ज्ञान अर्जित कर पा रही हूँ। मेरा बच्चा भी स्कूल जाकर ज्ञान को अर्जित कर पाता है। हर एक चीज़ मेरे घर में है, सुई से लेकर धागे तक और रात को चलाने वाले गुड नाइट तक, हर एक चीज़ उन्हीं पैसों से आ रहा है। Thank you so very much. मैं हमेशा आपकी आभारी रहूँगी, हमेशा आपकी आभारी रहूँगी। Thank you so very much universe, thank you so very much. जी हाँ, तो ग्रेटिट्यूड में बहुत बड़ी ताकत है। बस इस एक मंत्र को हमेशा आप बोलते रहेंगे, आभार व्यक्त करते रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप आपार में हैं, ना कि आभाव में हैं। Thank you. आपके कमेंट्स बताएंगे कि कैसी लगी आज की स्टोरी। Thank you.